आपको स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपके साथ शेयर करने बाली हूं मुलतानी मिट्टी का फेसपैक तो यह एक रिट्प्रस्टेट वीडियो है मेरे पास एक कमेंट आया था तो मैंने का चलो फिर मैं आपको साथ शेयर कर देती हूं कैसे मुलतानी करती हूं और फेस को जो है नौर्मल पानी से मैं अच्छे से बॉश कर दोंगी तो चलो पहले बना लेती हैं यहां पर गाइस हम लोग ले लेंगे मुलतानी मिट्टी जो कि मैंने ले ली है तो यह बिल्कुल फिरेस मुलतानी मिट्टी है मतलब कोई पाउडर नहीं है साब मुलतानी मिट्टी है यहां पर ले लिया है मैंने गुलाब जल और बेसन ले लिया है नीवू का टुकड़ा ले लिया है ऐलोवेरा ले लिया है और यह जो पिंग कलर का आप देख रहे हो गुलाब जल तो यह मैंने घर पर बनाया हुआ है अगर आपको इसको बिदी चाहि तोड़ी देर बाद हम इसको देखेंगे तो आप लोग देख सकते हो कि मुलतानी मिट्टी भीग चुकी है अब मैं इसमें एड कर लूगी बेशन जो कि बेशन हमारी स्कीन के लिए बहुत अच्छा होता है जिसके हमारी स्कीन एकदम मतलब वायट हो जाती है मैंने अक्सर द यहां मैंने डाला है गुलाब जल तो गुलाब जल के बैनिफिट तो आप सभी को मालूम ही है और यहां पर जो है मैं ऐलुवरा जेल का यूज कर रही हूं तो यह एलुवरा जेल विल्कुल फ्रेस वाला है जो कि मेरे घर में ही लगा हुआ है और अगर आप लोग के पास अगरे तो आप लोग मार्केट वाला होता है वह वी उसकर सकते हो मेरे बास बोवी था बट मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि जब मेरे पास और इसी को क्यों यूज करूं तो बस मैंने यहां पर डाल दिया है अब मैंने यहां पर जो है नीवू भी इसमें एड़ कर दिय है और नीवू हमारी स्कीन के लिए बहुत अच्छा होता है वायट करने के लिए और क्योंकि इस जो ब्लीच पगएरा होती है वह उसमें लेमन मिलके आता है तो आप लोग यह माल लीजे कि नीवू हमारी स्कीन के लिए बहुत ही वैनिवेट होता है खासकल जो हमारे फेस यहां पर है मैंने इस सभी चीज़ों को अच्छे से एड़ कर दिया है अब मैं इस सबी zeども को अच्छे मिक्श करदूगी तो आपको ऐसे हमागोंगा के इन साही चूझा देना है और आंगे चलते हैं तो फीक और मैं ने बना लिए यह फेस को जो है बौश करो का जूश है तो बहुत सारे benefit है मुलतानी मित्टी साथ यह को बहुत है नुक्षकर क्ष़ कर दूंगी है आप लोगं सकते हो कि मेरा ट्राइ ओचुका है और यह है मुलतानी मिट्टी का पैक जिसको मैंने भनाका आजिक इथ तो चलो लगा तो आप इसको जब भी लगाए ना तो नीचे से आप ऊपर की दिसाग तरफ लगाएं आप इसको ऊपर से नीचे तरफ ना लगाएं तो आप हमेशा इस चीज का ध्यान रखें कि आप इसको ऊपर से नीचे से ऊपर तक ले जाएं और मैं इसको बहुत हलके आतों से लगा रह थुखके करना है और यह मेरा लक्के रेडिन हो चुका है अब इसके बाद हएस्व मेरा बॉलना है ना किसी से बात करना है जुक्त चाप हूं इसको बॉश कर लेना है तो मैं इसको बॉश कर लीजनिंगों वैसि कर लिया है शी बॉश आप लोग है स्कुचिन SW estern और रिक्वेस्ट पूरी हो गई तो बैसे मैं कभी कावा लगाती रहती हूं कंटीनु तो नहीं लगाती गाइस बहुत सारे बैनी फिट हैं मुलतानी मिट्टी के अगरम फेस पर लगाते हैं तो इसकीन हमारी एकदम टायट हो जाती है इससे और एकदम ब्रायट हो जाती है बहुत अच्छा एक गलो निखर के आता है तो इसकीन पर इसको लगा सकते हो एलोवेरा जेल को तो बस मैं इसी को थोड़ा सा अपनी स्कीन पर लगा लूंगी और आपको कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं है तो बहुत अच्छी स्कीन हो चुकी है और इसकीन पर एक खलका साथ गलोवी आचुका है आप इसको है ना फटे में तीन बार नगा सकते हो और आपको जैसे मेरी ओली स्कीन है मेरी स्कीन पर आप लोग देख सकते हो कि हमेशा ओल आता है जब मैं व्लॉगिंग करती हूं व अगर मैं डेली लगाऊंगी तो जो उयल होता है न वो इससे बहुत कंट्रोल हो जाएगा तो गाइस आप लोग बताना कि आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा और आई वोप की पसंद आया होगा पसंद आये तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर सस्क्राइब करना तो चलो फिर मिलती भू नेश्ट वीडियो मत अपके के लिए बाई बाई टेक केर थेंस पूर वाचिंग लव्यू तो आल